दोस्तों, नवरात्रि नौ ही दिन क्यों मनाई जाती है? सात, आठ, ग्यारह या बारह क्यों नहीं? जब नवरात्रि का इतना ही महत्व है तो नौ दिन से अधिक की नवरात्रि क्यों नहीं मनाते? नवरात्रि के महत्व को हम दो भागों में समझने का प्रयास करेंगे। पहला कथाओं के माध्यम से और दूसरा नौ अंक का महत्व, जो कि वीडियो के अंत में जानेंगे। चलिए अब पहले भाग यानी कथा की ओर बढ़ते हैं। इस कथा का विवरण देवी भागवत और श्रीमद देवी भागवत में मिलता है। महिषासुर नामक असुर की उत्पत्ति महिषी यानी एक भैंस से हुई थी। महिषासुर ने कठिन तपस्या करके ब्रह्मा जी से वरदान मांगा कि उसकी मृत्यु किसी स्त्री के हाथों से ही हो, स्वयं ब्रह्मा, विष्णु या शिव जी से भी नहीं। ब्रह्मा जी ने तथास्तु कह दिया था। बाद में महिषासुर ने आतंक मचाना शुरू किया और संपूर्ण पृथ्वी और स्वर्ग पर शासन करने लगा। देवतागण परास्त होकर और अपनी जान बचाने के लिए गुफाओं और जंगलों में रहने लगे। कुछ समय बाद वे ब्रह्मा जी के पास गए। ब्रह्मा जी शिव जी के पास ले गए। तब सब विष्णु जी के पास गए। फिर सभी देवों ने अपनी अपनी शक्तियों का आवाहन किया और एक प्रचंड शक्ति का निर्माण किया, जिसे देवताओं ने अपने अपने आयुध भी प्रदान कर दिए। यह महाशक्ति देवी दुर्गा का ही एक रूप थी। उनका नाम चंडिका पड़ा। देवी चंडिका ने महिषासुर के साथ अकेले ही युद्ध करके उसको मृत्यु के घाट उतारा था। यह युद्ध नौ दिन तक चला था और दसवें दिन विजय हुई थी, इसीलिए नवरात्रि मनाई जाती है। तात्विक रूप से यह असुर यानी कि हमारे में जो पशुता रूपी नकारात्मकता है उसका परास्त करने के लिए माँ दुर्गा की पूजा की जाती है। इसका एक उद्देश्य भैंस जैसी जड़ता और आलस पर विजय पाना भी है। चलिए दूसरी कथा की बात कर लेते हैं। शिव भक्त राक्षस राज रावण पर विजय प्राप्त करने के लिए भगवान राम को देवताओं ने शक्ति की पूजा करने और उनसे आशीर्वाद लेने का परामर्श दिया था। भगवान राम ने ऐसा ही किया, किंतु भगवान श्री राम के द्वारा भगवती की पूजा के लिए रखे गए एक सौ आठ कमल पुष्पों में से रावण ने एक कमल पुष्प चुरा लिया। इस संख्या को पूरा करने के लिए श्री राम ने अपनी एक आंख निकालकर अर्पित करने का विचार किया, क्योंकि भगवान राम विष्णु जी के अवतार थे और भगवान विष्णु कमल नयन कहलाते हैं। जब एक आंख निकालकर अर्पित करने के लिए सोचकर उन्होंने अपना तीर निकाला, तभी भगवती प्रकट हुई और उन्होंने भगवान श्री राम को विजय का वरदान दिया। तब भगवान श्री राम ने रावण पर विजय प्राप्त की थी, जिसके बाद श्री राम ने अश्विन नवरात्रि का प्रारंभ किया एवं धूमधाम से दुर्गा पूजा की। विजयदशमी श्री राम जी का दस सिरों वाले रावण पर विजय का दिन भी है, इसलिए उसे दशहरा यानी दशहरा भी कहते हैं। दोस्तों, पहले प्रथम तीन दिन महाकाली की पूजा होती है, जो तमोगुण हटाकर हमें शक्ति प्रदान करती है। बीच के तीन दिन महालक्ष्मी की पूजा होती है, जो रजोगुण से सात्विकता प्रदान करके आध्यात्मिक संपत्ति प्रदान करती हैं। और अंतिम तीन दिन महासरस्वती, जो विद्या की देवी है, हमें सात्विकता प्रदान करके आध्यात्मिक विद्या के साथ साथ विवेक प्रदान करती हैं। और तीनों गुणों से परे हो जाने से दसवें दिन गुणों पर विजय प्राप्त की हुई गुणातीत स्थिति की विजयादशमी मनाई जाती है। चलिए अब तीसरे संदर्भ की ओर बढ़ते हैं। पार्वती जी शंकर जी से प्रश्न करती हैं कि नवरात्र किसे कहते हैं। शंकर जी उन्हें प्रेम पूर्वक समझाते हुए कहते हैं कि नवरात्र नव शक्तियों से संयुक्त है। इसकी प्रत्येक तिथि को एक एक शक्ति के पूजन का विधान है। नवरात्रि शक्ति की साधना के लिए ही मनाया जाता है। दोस्तों चलिए अब दूसरे भाग यानी नौ अंक के महत्व को समझते हैं। अंकों में नौ अंक पूर्ण होता है, नौ के बाद कोई अंक नहीं होता है। ग्रहों में नौ ग्रहों को महत्वपूर्ण माना जाता है। फिर साधना भी नौ दिन की ही उपयुक्त मानी गई है। किसी भी मनुष्य के शरीर में सात चक्र होते हैं जो जागृत होने पर मोक्ष का मार्ग प्रशस्त करते हैं। नवरात्रि के नौ दिनों में से सात दिन तो चक्रों को जागृत करने की साधना की जाती है। आठवें दिन शक्ति को पूजा जाता है और नवा दिन शक्ति की सिद्धि का होता है। शक्ति की सिद्धि यानी हमारे भीतर शक्ति जागृत होती है। अगर सप्त चक्रों के अनुसार देखा जाए तो यह दिन कुंडलिनी जागरण का माना जाता है। दोस्तों, उक्त नौ दिनों में जो व्यक्ति अन्न का पूर्ण त्याग कर माता की भक्ति या ध्यान करता है, उसे सभी तरह की मनोकामनाएं पूर्ण करने की शक्ति मिलती है। इस दौरान कठिन साधना का ही नियम है। मन से कुछ लोग नियम बनाकर व्रत या उपवास करते हैं जो कि अनुचित है। जैसे कुछ लोग चप्पल पहनना छोड़ देते हैं, कुछ लोग बस सिर्फ खिचड़ी ही खाते हैं जो कि अनुचित है। शास्त्र सम्मत व्रत ही उचित होते हैं, ना कि अपने अनुसार नियम बनाकर। दरअसल इन नौ दिनों में प्रकृति में विशेष प्रकार का परिवर्तन होता है और ऐसे समय हमारी आंतरिक चेतना और शरीर में भी परिवर्तन होता है। प्रकृति और शरीर में स्थित शक्ति को समझने से ही शक्ति की आराधना का भी महत्व समझ में आता है। असल में चैत्र और आश्विन के नवरात्रि का समय ऋतु परिवर्तन का समय है। ऋतु प्रकृति का हमारे जीवन, चिंतन एवं धर्म में बहुत महत्वपूर्ण स्थान रहा है। इसीलिए हमारे ऋषि मुनियों ने बहुत सोच विचार कर सर्दी और गर्मी की इन दोनों महत्वपूर्ण ऋतुओं के मिलन या संधि काल को नवरात्रि का नाम दिया। यदि आप उक्त नौ दिनों अर्थात साल के 18 दिनों में अन्न का त्याग कर भक्ति करते हैं तो आपका शरीर और मन पूरे वर्ष स्वस्थ और निश्चिंत रहता है। चैत्र माह की नवरात्रि को बड़ी नवरात्रि और आश्विन माह की नवरात्रि को छोटी या शारदीय नवरात्रि कहते हैं। यह बड़ा सात्विकता के साथ मनाने वाला त्योहार है, लेकिन अब इसके आयाम बदल गए हैं और मनोरंजनों ने अपना स्थान जमा लिया है।
दोस्तों, नवरात्र को लेकर कई सवाल हम लोगों के दिमाग में आते हैं। उसमें से एक अहम सवाल ये है कि जैसे नवरात्रि त्योहार एक ही साल में कई बार क्यों आता है। इस प्रश्न के साथ साथ हम नवरात्रि पर्व के आध्यात्मिक और वैज्ञानिक पहलुओं पर भी वीडियो के अंत में चर्चा करेंगे कि नवरात्र पर्व को सही तरीके से मनाना क्यों आवश्यक है। दोस्तों, वैसे तो भारतवर्ष में कई लोग इस प्रश्न का उत्तर जानते हैं, लेकिन कई लोग इस बात को नहीं जानते कि नवरात्र पर्व एक वर्ष में चार बार मनाया जाता है। सनातन धर्म में नवरात्रि वर्ष में चार बार आती है। नवरात्र दो ऋतुओं के आगमन पर मनाया जाता है। पहला चैत्र नवरात्र, जो कि ग्रीष्म ऋतु के आगमन पर मनाया जाता है, और दूसरा जिसे शारदीय नवरात्र के नाम से जाना जाता है, जो कि शरद ऋतु के आगमन पर मनाया जाता है। चार में से इन दो नवरात्र का संबंध फसल चक्र से भी है, क्योंकि जो फसलें सर्दियों में बोई जाती हैं उनको काटने और लेने का समय चैत्र महीने के आसपास होता है, और जो फसल गर्मियों में बोई जाती है उनका काटने और लेने का समय कार्तिक मास के आसपास ही होता है। चैत्र महीने और आश्विन महीने की नवरात्रि प्रकट नवरात्र कहलाती है, क्योंकि इन दो नवरात्रों में शक्ति यानी माँ दुर्गा के नौ रूपों का पूजन होता है और पूरे भारतवर्ष के आम जन भी नौ दिनों तक व्रत, पूजन, हवन इत्यादि द्वारा श्रद्धानुसार नवरात्रि पर्व मनाते हैं। दोस्तों, शेष बची दो नवरात्रि आषाढ़ मास में एवं पौष या माघ माह में आती हैं, जिनको गुप्त नवरात्रि कहते हैं। माघ महीने में पड़ने के कारण इसमें से एक नवरात्र को माघी नवरात्र भी कहा जाता है। यह नवरात्रि गुप्त रूप में अपने गुरु के सामने उपस्थित होकर या उनके मार्गदर्शन में ही साधक द्वारा मनाई जाती है। गुप्त नवरात्रि में शक्ति तत्व, जिसे हम आम तौर पर देवी शक्ति या माँ दुर्गा के नाम से जानते हैं, उन्हीं के दस गुप्त रूपों की पूजा करते हैं। यह दस रूप दस महाविद्या के नाम से प्रसिद्ध हैं। इन दो नवरात्रियों में इन्हीं दस महाविद्याओं का पूजन किया जाता है। अधिकतर इन नवरात्रियों को आम जनता नहीं मनाती। आप किसी सिद्धि को प्राप्त करने के लिए, किसी विशेष लक्ष्य को हासिल करने के लिए आप इन दो नवरात्रियों में अनुष्ठान कर सकते हैं, परंतु इसे आपको गुप्त रखना पड़ेगा। गुप्त नवरात्रि में आमतौर पर तांत्रिक क्रियाओं का संपादन किया जाता है, जिसके लिए किसी सिद्ध साधक या गुरु की आवश्यकता होती है, और तांत्रिक क्रियाएं आमतौर पर किसी निर्जन स्थान या तांत्रिक पीठ पर ही की जाती है। इसलिए आम जनता इन कठिन नियमों के चलते इन क्रियाओं को सही ढंग से नहीं कर पाती है। अतः ये दो नवरात्रि आम जन के बीच ज्यादा चर्चित नहीं है। गुप्त नवरात्रि के समय आषाढ़ और माघ मास में आम जन कृषि कार्य में व्यस्त होता है एवं प्रकट नवरात्रि चैत्र और आश्विन मास में फसल पकने के बाद ही मनाई जाती है। अतः आम जन उत्साह एवं श्रद्धा पूर्वक प्रकट नवरात्रि मनाती है।
चैत्र और शारदीय नवरात्र में जहां सार्वजनिक रूप से मां दुर्गा के रूपों की पूजा और भक्ति की जाती है, वहीं गुप्त नवरात्रि के दौरान विशेष रूप से गुप्त सिद्धियों को प्राप्त करने के लिए विशेष साधना की जाती है। गुप्त नवरात्रि के दौरान मां भगवती के दस गुप्त स्वरूपों की पूजा की जाती है। इसमें से विशेषतः मां काली की पूजा ज्यादा की जाती है, लेकिन गुप्त तरीके से। पूजा, मंत्र, पाठ और प्रसाद सभी चीजों को गोपनीय रखा जाता है। गुप्त नवरात्रि में माता की पूजा को जितना गोपनीय रखा जाता है, फल उतना ही बेहतर प्राप्त होता है। ये सभी गोपनीय महाविद्याएं हैं। इनके मंत्र, यंत्र, कवच आदि को सावधानी पूर्वक गुप्त रखना चाहिए। हर किसी को बताना नहीं चाहिए, इससे सिद्धि प्राप्त नहीं होती तथा अशुभ होता है, इसलिए इन्हें गुप्त नवरात्रि कहते हैं। दोस्तों, प्रकट नवरात्रि साल में दो बार क्यों मनाई जाती है, इसके उत्तर को तो हम समझ चुके हैं। अब इसे आज के आधुनिक साइंस जगत से जोड़कर देखते हैं। नवरात्रि हमेशा दो मुख्य मौसमों के संक्रमण काल में आती है, यानी जब सर्दी के बाद गर्मी शुरू हो रही होती है तब, यानी चैत्र मास में, और दूसरे जब गर्मी बारिश के बाद सर्दी शुरू हो रही होती है तब, यानी अश्विन मास। ये ही वो समय है जब हमारे बीमार पड़ने के ज्यादा अवसर रहते हैं। आपने देखा होगा डॉक्टरों के यहाँ इसी समय सबसे ज्यादा भीड़ होती है मरीजों की। इसलिए हमारे मनीषियों ने धार्मिक अनुष्ठान के साथ नौ दिन व्रत उपवास रखने का भी प्रावधान किया। इन नौ दिनों में यदि तरीके से केवल फलाहार करके उपवास कर लिया जाए तो शरीर से पिछले छह महीने में एकत्रित विकार निकल जाते हैं और शरीर अगले छह महीने के लिए स्वस्थ रहने के लिए तैयार हो जाता है। साथ में हम जो धार्मिक अनुष्ठान करते हैं उससे हमारी आत्मिक शुद्धि भी हो जाती है। यहाँ यह ध्यान रहे कि फलाहार यानी केवल फल आहार, ज्यादा से ज्यादा दूध बस। यदि आप फलाहार के नाम पर साबूदाने की खिचड़ी, कुट्टू के आटे की पूड़ियां, आलू और शकरकंद का हलवा और खोवे की मिठाइयां खाएंगे तो उल्टा नुकसान होगा। उससे तो अच्छा है कि कोई व्रत ना करके शुद्ध सात्विक हल्का भोजन कर लिया जाए। उपवास का वैज्ञानिक तरीका यही है। इसीलिए सप्ताह में एक दिन और महीने भर में कई तिथियों जैसे एकादशी, प्रदोष, गणेश चतुर्थी, पूर्णमासी आदि को व्रत रखने को हमारे सनातन धर्म से जोड़ा गया है। दोस्तों, क्या नवरात्रि के नौ दिनों में अलग अलग रंग के कपड़े पहनना जरूरी है? क्या सच में पुराणों और वेदों में ऐसा लिखा है कि नौ दिन अलग अलग रंग के कपड़े पहनने पर माता भक्तों पर ज्यादा प्रसन्न होती है? ऐसे कई उलझन भरे सवालों से आज हम पर्दा उठाएंगे। दोस्तों, नवरात्रि में किस रंग का कपड़ा पहने, ऐसा किसी वेद या पुराण में इन बातों का उल्लेख नहीं है। दरअसल हमारे जीवन में रंगों का प्रभाव कैसा हो, यह विषय ज्योतिष शास्त्र तथा वास्तु शास्त्र का एक बहुत छोटा सा हिस्सा है। दोनों ही शास्त्रों में बताया गया है कि रंगों से न केवल हमारी पसंद जुड़ी होती है, बल्कि रंग हमारी भावनाओं, मन, शरीर आदि से संबंध रखते हैं। अब इसे ले आते हैं नवरात्रि की तरफ। ज्योतिष आचार्यों और वास्तु गुरुओं के कहने के अनुसार अगर हम हर नौ दिन माता को प्रिय लगने वाले वस्त्र धारण करेंगे तो हमारी तपस्या का फल जल्द ही प्राप्त होगा, हमारे रुके हुए कार्य चल पड़ेंगे, जीवन में खुशहाली आएगी इत्यादि। कई पंडित या आचार्य टीवी पर भी इसी प्रकार का दावा करते हैं, परंतु आप ही सोचिए, क्या कपड़ों का रंग और नवरात्रि के समय का व्रत एवं तप का महत्व एक ही समान है? दोस्तों, रंगों का प्रभाव हर व्यक्ति के जीवन में अलग अलग तरीके से होता है, यह सच है, परंतु ये एक अलग विषय है। इससे नवरात्रि के नौ दिन की व्रत प्रक्रिया का कोई लेना देना नहीं है। नवरात्रि व्रत का साधारण अर्थ यह है कि नौ दिन उपवास का नियम करके, यानी केवल फलाहार करके शक्ति की आराधना करना, जिससे छह महीने में होने वाले मौसम के बदलाव को हमारा शरीर झेल सके और अगले छह महीने स्वस्थ रह सके। दोस्तों, नवरात्रि पर्व भारत के हर प्रदेश में अलग अलग स्थानीय तरीके से मनाया जाता है, जहां उनके पारंपरिक नृत्य और भजन संगीत द्वारा माता की आराधना की जाती रही है। लेकिन आज विश्व के आधुनिकीकरण ने विचारों का भी आधुनिकीकरण कर दिया है, जिससे हम सभी उन नौ दिनों में माता की भक्ति और तप से दूर अपने मनोरंजनों में व्यस्त हो जाते हैं। उसी मनोरंजनों का एक छोटा सा हिस्सा है यह नौ दिन अलग रंगों का प्रपंच। अलग अलग रंग पहनने से माता की भक्ति, तप और व्रत साधना में कोई प्रभाव नहीं पड़ता। दोस्तों, अब जानते हैं कि आचार्य जी टीवी पर आकर किस दिन किस रंग को पहनने को कहते हैं और देवी को रंगों से कैसे मिलाते हैं। पहला दिन, नवरात्रि के पहले दिन माँ शैलपुत्री की पूजा की जाती है, इसलिए इस दिन सफेद, पीले और लाल रंग के वस्त्र धारण किए जाते हैं। कहा जाता है कि इन रंगों के वस्त्र धारण करके पूजा पाठ करने से सौभाग्य की प्राप्ति होती है, क्योंकि इन रंगों का प्रयोग करने पर माँ शैलपुत्री शीघ्र प्रसन्न होकर निर्णय क्षमता में वृद्धि करती है और इच्छित फल प्रदान करती है। ये रंग उल्लास, साहस और शक्ति के रंग माने जाते हैं। दूसरा दिन, नवरात्रि के दूसरे दिन माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा होती है। माँ ब्रह्मचारिणी को हरा, पीला या लाल रंग बहुत पसंद है। माँ ब्रह्मचारिणी कुंडलिनी जागरण हेतु शक्ति प्रदान करती है। माँ ब्रह्मचारिणी को ये तीनों रंग अत्यंत प्रिय हैं, इसलिए इन दिन इन रंगों के कपड़े पहनकर पूजा करें। तीसरा दिन, नवरात्रि के तीसरे दिन माँ चंद्र घंटा की पूजा होती है। इस दिन आप भूरे, हरे और नीले रंग के कपड़े पहनकर माँ दुर्गा को खुश कर सकते हैं, इसलिए उनका वस्त्र विन्यास भी भूरे रंग के कपड़ों से किया जाता है। इससे आप माँ की कृपा एवं सुख शांति प्राप्त कर सकते हैं। चौथा दिन, नवरात्रि के चौथे दिन माँ कुष्मांडा की पूजा की जाती है। माँ कुष्मांडा को नारंगी, सिल्वर और पीला रंग पसंद होता है। रोगों को दूर कर धन यश की प्राप्ति के लिए इस दिन आप ये सभी रंग पहनकर माँ दुर्गा की पूजा करें। पांचवा दिन, पांचवें दिन माँ स्कंद माता की पूजा की जाती है। इस दिन सफेद, नारंगी और हरा रंग पहनना शुभ माना जाता है। माँ स्कंद माता सूर्य मंडल की अधिष्ठात्री देवी है, अतः ये सभी पसंदीदा रंग भी तेज से परिपूर्ण है। छठा दिन, नवरात्रि के छठे दिन माँ कात्यायनी की पूजा की जाती है। इस दिन के लिए लाल, सफेद और भूरा रंग बहुत शुभ माना जाता है। इसमें से सफेद रंग का विशेष महत्व है, इसलिए वह शांति का प्रतीक भी है। सातवां दिन, सप्तमी के दिन काल रात्रि की पूजा होती है। इस दिन नीला, नारंगी और गुलाबी रंग पहनना शुभ माना जाता है। आठवां दिन, नवरात्रि के आठवें दिन यानी अष्टमी को महागौरी की पूजा होती है। इस दिन गुलाबी, हल्का हरा और हल्के नीले रंग के कपड़े पहनकर माता की पूजा करें। माँ महागौरी भक्तों में प्रसन्नता का संचार करती है। इस दिन हल्का रंग का प्रयोग बेहद शुभ माना जाता है, जो असीम शांति प्रदान करता है। नवा दिन, नवरात्रि के नवे दिन माँ सिद्धिदात्री की पूजा की जाती है। इस दिन बैगनी, नीला और गुलाबी रंग पहनना बेहद शुभ होता है। इस रंग के कपड़े पहनकर ही माँ की पूजा करें और कन्याओं को खाना खिलाएं। आपको पूजा का पूरा फल मिलेगा। तो यह है टीवी वाले आचार्यों का नवरात्रि पर्व पर रंगों का विशेष महत्व। दोस्तों, जैसा कि हमने कहा, नवरात्रि पर्व का प्राचीन वैज्ञानिक रहस्य है। उसी के अनुसार चलने पर नवरात्रि व्रत की शक्ति आराधना सफल होती है, जिसका प्रभाव हमारे शरीर और जीवन पर पड़ता है। आप किसी भी दिन कोई भी वस्त्र धारण कर सकते हैं। माता की भक्ति और व्रत संयम नियम ही नवरात्र पर्व मनाने का सही तरीका है।
दोस्तों, आप सभी महामाई जगदम्बा देवी दुर्गा के बारे में तो जानते ही होंगे। इन शक्ति स्वरूपा देवी दुर्गा ने समस्त लोगों के कल्याण के लिए तथा दुष्ट दानवों और राक्षसों का विनाश करने के लिए कई बार अपने अलग अलग रूप धारण किए थे। भगवती देवी दुर्गा आज भी समस्त लोकों में अपने भक्तों का कल्याण करती हैं। इसी कारण संसार में देवी दुर्गा के कई रूपों की पूजा की जाती है। विशेषकर नवरात्र में नौ दिन तक देवी दुर्गा के नौ रूपों की पूजा की जाती है। दोस्तों, देवी दुर्गा को माता पार्वती का ही एक रूप माना जाता है, इसलिए नवरात्र में पहले दिन इनके जिस स्वरूप की आराधना की जाती है उसका नाम है शैलपुत्री। पर्वतराज हिमालय के यहाँ पुत्री रूप में जन्म लेने के कारण इनका नाम शैलपुत्री पड़ा था। दोस्तों, देवी शैलपुत्री अपने पूर्व जन्म में ब्रह्मा जी के मानस पुत्र प्रजापति दक्ष की पुत्री थी। तब इनका नाम सती था और इनका विवाह भगवान शंकर जी के साथ ही हुआ था। परंतु देवी सती ने अपने उस जन्म में अपने पिता के यज्ञ के हवन कुंड में अपना दाह करके शरीर त्याग दिया था। देवी सती का दूसरा जन्म शैलपुत्री के रूप में हुआ और इनका विवाह भी भगवान शंकर जी के साथ हुआ था। देवी शैलपुत्री को हम देवी हेमवती व देवी पार्वती के नाम से भी पुकारते हैं।
दोस्तों, वृषभ यानी बैल पर सवार देवी शैलपुत्री के दाएं हाथ में त्रिशूल तथा बाएं हाथ में कमल सुशोभित रहता है। इनकी उपासना करने से मनुष्य को अनंत शक्तियां प्राप्त होती हैं। दोस्तों, नवरात्र के दूसरे दिन माँ दुर्गा के ब्रह्मचारिणी स्वरूप की पूजा की जाती है। यहाँ ब्रह्म शब्द का अर्थ है तपस्या। ब्रह्मचारिणी अर्थात तप की चारिणी, तप का आचरण करने वाली। दोस्तों, देवी सती ने जब शैलपुत्री के रूप में दूसरा जन्म लिया था, तब सभी मनुष्यों की तरह उन्हें भी पिछले जन्म की कोई भी घटना याद नहीं थी और उधर भगवान शंकर अपनी पहली पत्नी सती के शोक में डूबे हुए थे। तब देवताओं ने भगवान शिव को शोक से उबारने के लिए शैलपुत्री को उनकी पत्नी बनाने का विचार किया और देवर्षि नारद को शैलपुत्री के पास भेजा। देवर्षि नारद ने देवी शैलपुत्री को जब भगवान शंकर को अपना पति बनाने के लिए प्रेरित किया, तब देवी शैलपुत्री ने भगवान शिव को अपने पति के रूप में प्राप्त करने के लिए हजारों वर्ष तक इतनी कठोर तपस्या की थी कि तीनों लोकों में हाहाकार मच गया था। दोस्तों, देवी शैलपुत्री की वह तपस्या बड़ी ही अभूतपूर्व थी। ऐसी कठोर तपस्या कभी कोई नहीं कर पाया था। इस कारण ही उनका नाम ब्रह्मचारिणी पड़ गया था। देवी दुर्गा के इस ब्रह्मचारिणी स्वरूप के दाहिने हाथ में जप की माला तथा बाएं हाथ में कमंडल रहता है। इनकी उपासना करने वाले मनुष्य कठिन से कठिन संघर्षों में भी अपने कर्तव्य पथ से विचलित नहीं होते हैं। दोस्तों, नवरात्र के तीसरे दिन माँ दुर्गा की तीसरी शक्ति चंद्रघंटा की पूजा की जाती है। माँ दुर्गा के इस स्वरूप के मस्तक में घंटे के आकार का अर्धचंद्र है, इसी कारण इन्हें चंद्रघंटा देवी कहा जाता है। दोस्तों, सिंह पर सवार देवी चंद्रघंटा के दस हाथ हैं और उनके दसों हाथों में अस्त्र और शस्त्र विराजमान है। देवी चंद्रघंटा की मुद्रा देखने में ऐसी प्रतीत होती है जैसे कि वो युद्ध करने के लिए तैयार है। नवरात्र की दुर्गा उपासना में तीसरे दिन की पूजा का बहुत ही ज्यादा महत्व है, क्योंकि देवी चंद्रघंटा शीघ्र फल देने वाली देवी है। इनकी भक्ति करने वालों को इनकी कृपा से जल्द ही अलौकिक वस्तुओं के दर्शन होने लगते हैं, दिव्य सुगंधों का अनुभव होने लगता है तथा तरह-तरह की दिव्य ध्वनियां सुनाई पड़ने लगती हैं। कहते हैं ऐसे क्षणों में भक्तों को बड़ा सावधान रहने की आवश्यकता होती है। देवी चंद्रघंटा की साधना पूर्ण होने पर अति शीघ्र फल प्राप्त होता है। माँ चंद्रघंटा अपने भक्तों के समस्त पाप और बाधाएं नष्ट कर देती हैं। दोस्तों, माँ दुर्गा के चौथे स्वरूप का नाम है कुष्मांडा। जब हमारी इस सृष्टि का कोई अस्तित्व नहीं था, चारों तरफ सिर्फ अंधकार ही अंधकार था, तब इन्हीं आदिशक्ति माँ दुर्गा ने इस ब्रह्मांड की रचना की। अंड अर्थात ब्रह्मांड को उत्पन्न करने के लिए ही आदिशक्ति ने इस स्वरूप को कुष्मांडा देवी के नाम से पुकारा जाता है। इनका निवास सूर्य लोक के भीतर के लोक में है, तभी इनके शरीर की कांति और प्रभा सूर्य के ही समान है। इनके तेज की बराबरी कोई भी देवी देवता नहीं कर सकता है। इस ब्रह्मांड की सभी वस्तुओं और प्राणियों में स्थित तेज इन्हीं की छाया है। दोस्तों, सिंह पर सवार इन देवी कुष्मांडा की आठ भुजाएँ हैं, इसलिए इन्हें अष्टभुजा देवी भी कहा जाता है। इनके हाथों में कमंडल, धनुष, बाण, कमल पुष्प, अमृत कलश, चक्र, गदा और सभी सिद्धियों तथा निधियों को देने वाली जपमाला है। नवरात्र के चौथे दिन माँ दुर्गा के इसी स्वरूप की उपासना की जाती है। संस्कृत में कुष्मांड कुम्हड़े यानी कद्दू को कहा जाता है। देवी कुष्मांडा को कुम्हड़े की बलि सर्वाधिक प्रिय है, इस कारण से भी यह कुष्मांडा कही जाती है। दोस्तों, माँ दुर्गा के इस स्वरूप की उपासना बड़े पवित्र तथा स्थिर मन से कुष्मांडा देवी के स्वरूप को ध्यान में रखकर की जानी चाहिए। इनकी उपासना से भक्तों के समस्त रोग शोक नष्ट हो जाते हैं और आयु, बल और आरोग्य की वृद्धि होती है। दोस्तों, नवरात्र के पांचवें दिन माँ दुर्गा के जिस स्वरूप की पूजा की जाती है उस स्वरूप का नाम है स्कंद माता। दोस्तों, भगवान स्कंद कुमार, जिन्हें भगवान कार्तिकेय भी कहा जाता है, उनकी माता होने के कारण माँ दुर्गा के इस पांचवें स्वरूप को स्कंद माता के नाम से जाना जाता है। इनके विग्रह में भगवान स्कंद जी बाल स्वरूप में इनकी गोद में बैठे होते हैं। स्कंद माता स्वरूपनी देवी की चार भुजाएं हैं। दाहिनी तरफ की ऊपर वाली भुजा से इन्होंने भगवान स्कंद को गोद में लिया हुआ है और नीचे वाली भुजा में कमल पुष्प लिए हुए हैं। इसी तरह बाईं तरफ की ऊपर वाली भुजा वर मुद्रा में है तथा नीचे वाली भुजा में कमल पुष्प लिए हुए हैं। दोस्तों, स्कंद माता कमल के पुष्प पर विराजमान रहती हैं, इस कारण इन्हें पद्मासना देवी भी कहा जाता है। साथ ही इन देवी स्कंद माता का वाहन सिंह भी है। स्कंद माता की उपासना करने से बाल रूप स्कंद भगवान की पूजा स्वयं हो जाती है। यह विशेषता केवल इन्हीं देवी को प्राप्त है। दोस्तों, माँ दुर्गा के छठे स्वरूप का नाम है देवी कात्यायनी। पूर्व काल में कत नाम के एक महर्षि हुए थे, जिनके पुत्र हुए थे ऋषि कार्त्य। इन्हीं ऋषि कार्त्य के गोत्र में ऋषि कात्यायन उत्पन्न हुए थे। ऋषि कात्यायन ने बहुत वर्षों तक माँ भगवती की तपस्या की थी। उनकी इच्छा थी कि माँ भगवती उनके घर पुत्री के रूप में जन्म ले। दोस्तों, कहा जाता है कि जब दैत्य महिषासुर का वध करने के लिए भगवान ब्रह्मा, विष्णु और महेश तीनों ने अपने तेज के अंश से माँ दुर्गा को उत्पन्न किया था, तब महर्षि कात्यायन ने ही सर्वप्रथम उन देवी दुर्गा की पूजा की थी। इसी कारण से देवी दुर्गा का यह स्वरूप देवी कात्यायनी कहलाया और ऐसी मान्यता है कि इन्हीं देवी कात्यायनी ऋषि कात्यायन के यहाँ पुत्री के रूप में उत्पन्न हुई थी। दोस्तों, सिंह पर सवारी करने वाली देवी कात्यायनी का स्वरूप बड़ा ही भव्य तथा दिव्य है। इनकी चार भुजाओं में दाहिने तरफ की ऊपर वाली भुजा अभय मुद्रा में है तथा नीचे वाली भुजा वर मुद्रा में है। बाईं तरफ की ऊपर वाली भुजा में तलवार तथा नीचे वाली भुजा में कमल पुष्प सुशोभित है। माँ देवी की इस कात्यायनी स्वरूप की पूजा नवरात्र के छठे दिन की जाती है। माँ कात्यायनी अपने भक्तों को चारों फल, अर्थ, धर्म, काम और मोक्ष प्रदान करती है। दोस्तों, नवरात्र के सातवें दिन माँ दुर्गा के काल रात्रि स्वरूप की पूजा की जाती है। देवी काल रात्रि के शरीर का रंग घने अंधकार की तरह काला है। सर के बाल बिखरे हुए हैं और इनके तीन नेत्र हैं। इनकी नाक से अग्नि की भयंकर ज्वालाएं निकलती रहती हैं।
गधे पर सवारी करने वाली देवी कालरात्रि के दाहिने तरफ की ऊपरी भुजा वर मुद्रा में है तथा नीचे वाली भुजा अभय मुद्रा में है। बाईं तरफ की ऊपर वाली भुजा में लोहे का कांटा है और नीचे वाली भुजा में खड़ग है। माँ कालरात्रि का स्वरूप देखने में अत्यंत भयानक है, परंतु यह सदैव शुभ फल प्रदान करती है। इसी कारण इनका नाम शुभंती भी है। दानव, दैत्य, राक्षस, भूत, प्रेत आदि इनके स्मरण मात्र से भयभीत होकर भाग जाते हैं। इनके भक्तों को अग्नि भय, जल भय, जंतु भय, शत्रु भय, रात्रि भय आदि कभी नहीं होते हैं। दोस्तों, माँ दुर्गा की आठवीं शक्ति का नाम है महागौरी। इनका रंग पूर्णतः गौर है। इनकी गौरता की उपमा शंख, चक्र, चंद्र और कुंद के फूल से दी गई है। देवी महागौरी की आयु आठ वर्ष की मानी गई है। इनके वस्त्र आभूषण भी श्वेत हैं। वृषभ की सवारी करने वाली देवी महागौरी की चार भुजाएं हैं। इनके दाहिनी तरफ का ऊपरी हाथ अभय मुद्रा में है और नीचे वाले हाथ में त्रिशूल है और बाईं तरफ के ऊपर वाले हाथ में डमरू और नीचे वाला हाथ वर मुद्रा में है। देवी महागौरी ने अपने पार्वती रूप में जब भगवान शिव को प्राप्त करने के लिए कठोर तप किया था, तब इनका रंग काला पड़ गया था। फिर भगवान शिव ने इनके शरीर को गंगा जल से मलकर धोया तो इनका शरीर विद्युत के समान कांतिमान हो उठा। तभी से इनका नाम महागौरी पड़ गया था। नवरात्र के दुर्गा पूजा में आठवें दिन देवी महागौरी की पूजा की जाती है। देवी महागौरी की उपासना से सभी पाप नष्ट हो जाते हैं। भविष्य में कभी पाप और दुख भक्तों के निकट नहीं आते हैं। माँ दुर्गा की नवी शक्ति का नाम सिद्धिदात्री है। यह देवी सभी प्रकार की सिद्धियों को देने वाली है। देवी सिद्धिदात्री की कृपा से ही भगवान शिव का आधा शरीर स्त्री का हो गया था और वह संसार में अर्धनारीश्वर के नाम से जाने गए थे। सिंह की सवारी करने वाली देवी सिद्धिदात्री कमल के पुष्प पर भी आसीन होती हैं। इनकी चार भुजाएं हैं, जिसमें दाहिनी तरफ की नीचे वाली भुजा में चक्र तथा ऊपर वाली भुजा में गदा विराजमान है तथा बाईं तरफ की ऊपर वाली भुजा में कमल पुष्प तथा नीचे वाली भुजा में शंख है। नवरात्र की दुर्गा पूजा में नवे दिन देवी सिद्धिदात्री की पूजा की जाती है। देवी सिद्धिदात्री की उपासना पूर्ण कर लेने के बाद भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूरी हो जाती हैं।